प्राकर्तिक संपदा हमारे चीवन की अमूले निधी है ये कलकल छलचल करती बहती नदियां ये उचे नीचे पहार उप्योगे एम सुन्दर पेड़ पौधे सलसन चलती ये ठंडी ठंडी हवा के जोंके चरते विचरते हुए जानवरों का जुन अपनी गर्मी और प्रकाश फ्यलाता जखमगाता हुआ सूरच और मीची मीची शीतल चान ने भिखेता खुब सूरच चंदमा आज हम तुम लोगों को पढ़ाएंगे जिसके बारे में तुम लोगों का भी टेस्ट है ना प्राक्तिक संपता और उसका हमारे जीवन में महत्व अच्छा इव बताओ तुमनोंने खाना खा लिया? जी दी खा लिया? जी अच्छा ये खाना जो है किस पे पकता है? कोईला जलाकर और लकडी जलाकर लकडी जलाकर और गैस पर गैस पर भी तो ये सब चीजे जो है कोईला लकडी गैस ये जितनी भी चीजे हैं ये हमें कहां से मिलती है? प्रक्ति से कि प्रक्रति में पाई जाने वली वो चीजें जो हमें सुवता प्राप्त होती है ओर हमारे प्रक्रति में बहुत सी ऐसी प्राक्ति की संपदा हैं जो कि हमें प्रयोग के बाद पुनाप्राफ्त हो जाती है और कुछ ऐसी है जो प्रयोग के बाद पुनाप्राफ्त नहीं होती है दीदी लेकिन ऐसी कौन कौनती समधार हैं जो प्रयोग के बाद फिल से प्राफ्त हो जाती है और कौनसी पुनाप्राफ्त नहीं होती है अक्सीजन की बिल्कुल ठीक और क्या पता है तुम लोगों को कि हमारे वातवरण में इतनी सारी ऑक्सीजन कहां से आती है कहां से दीदी दीदी सभी हरे भरे पेड़ पौधों से बिल्कुल ठीक और ये हरे भरे पेड़ पौधों से जो ऑक्सीजन आती है वो हमारी कैसे आती है क्योंकि सभी पेढ़ पौधे सूर के प्रकाश में अपना बोजन बनाते हैं, धीक है जिसको कि हम प्रकाश संसलेशन की के यह कहते हैं इस किरिया में क्या होता है कि पौधे जब बोजन बनाते हैं तो तो carbon dioxide gas वातवरन से लेते हैं और oxygen छोड़ देते हैं दीदी आफ वातवरन में oxygen फिर से आजाती है और वही oxygen हम वातवरन से ग्रहन कर लेते हैं और carbon dioxide gas छोड़ते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ? कि हमारे द्वारा जो छोड़ी गई carbon dioxide gas है वो फोड़े लेते हैं और हमको जीषत रखने के लिए वो oxygen दिते हैं और हाँ दीदी मैं भी समझगी कि इतने सारे लूगों के लिए oxygen कहां से आती है तो मैं भी तुम लोगों के लिए कुछ चित्र लाएं हूँ यह मैं तुम लोगों को बताऊंगी कि यह देखो, यह है ऑक्सीजन, यहाँ पर इस चित्र से देखो तुम लोगों को पता चल जाएगा, कि यह मानोव जीवन है, यह वन प्राणी है, यह पेड़ पौदे है और यह पक्षी है, तो जिन समय में सजी वस्तुओं को हमारे इसमें दिखाए गया है कि ऑक्सीजन का क यह मातव है, एक इसी तरीके से यह देखो, दूसा चित्र है, जो मैं तुम लोगों के लिए लेकर आई हूँ, यह, जैसा कि अभी मैंने तुम लोगों बताया, कि पेड़ पौदे कार्बन एक्साइड गयस लेते हैं, और ऑक्सीजन देते हैं, ठीक है, और हम लोग कार्ब कार्बन एक जरगेस छोड़ा है, ठीक है, बच्चों, तो यह प्रेशन मैंने तुम लोगों से इसलिए पूछा था, क्योंकि यह ऑक्सीजन हमको प्रक्ती में पुन्हा प्राप्त हो गई, है ना, इसी तरह से बहुत सी चीजे हैं, जो कि प्रक्ती में हमें प्रयोक के तो नवीकर्णी संपदाइन वो संपदाइन हैं, जो कि हमें प्रक्ती में प्रयोक के बाद पुन्हा प्राप्त हो जाती हैं, आगे समने तम लोगों के समझ में हम बोलो क्या पूछ रहते, है एक बता होते हैं, दुबारत पर ना होने ज संपदाइन कौं कौंसी है, पेट्रोल, डीजल से, पेट्रोल और डीजल वगारा से चलते हैं, तो ये संपदाएं, जो कि हमें प्रक्रति से प्राप्त होती हैं, क्या हमें पुन्हा प्राप्त होती हैं, अगर वहां चलता है, तो डीजल तो हमें दुबारा प्राप्त नहीं होता, पेट्रोल खर्च हो ज पुद्वार्आ प्राक्त्ना होने वाली उनको हम कहते है और नवी करणी संपदा हैं कौन सी संपदा है और नवी करणी संपदा है समझ में आ गया, ठीक है, तो अभी तुम लोगों को दो बाते बताई गई, पहली क्या बताई गई कि प्राकितिक संपदा किसे कहते हैं, और उसके प्रकार, ठीक है, तुम लोग समझ गया होगे, कि प्राकितिक संपदा किसे कहते हैं, और कितने प्रकार की होती है, दो, दो प क्या महत्तो है क्या महत्तो है दीदी प्राक्तिक संपदा का तो हमारी जीवन बहुत ही महत्तो है अब यह तुम लोग तो समझ भी गया होगा कि बहुत से संपदा है हमको पुन्हा प्राप्त होती है बहुत सी नई प्राप्त होती है और कौन-कौन सी है जिनका हमारी जीवन मह जैसे कि हमारे जैसे हमने तुम से बात करी कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन हमको कहा से प्राफ होती है वातावरन से और तुम अगर सोचो कि अगर ये ऑक्सीजन हमको ना मिले तो क्या होगा कोई भी प्राणी जीवित रहेगा नहीं जीवित रहेगा तो उसी तरीके से हमारे क्या होत है कि रूटी, कपड़ा, मकान, हमें कि एक जीवित प्राणी के लिए ये तीनों चीजें बहुत जरूरी है, और ये चीजें हमें कहां से मिलती है, प्रकति से मिलती है, है ना, तो प्रकति से हमें ऐसी बहुत सी चीजें मिलती है, जैसे कि घर बनाने के लिए लकडिया, लोहा बालू, बहुत सी कृष्री उत्पादवाली चीजें, ठीक है? तो यह हमको वातावरान से प्राप्त होती है, प्रकति से प्राप्त होती है, और यह प्रकति क्या है? हमारे जीवन की अन्मोल धरोहर है, उसके उपर हमारा पूरा जीवन निरभर है, है ना? तुम सोचो कि अग म्रिग, हिरन, कस्तूरी, ऐसे बहुत से ना जाने वनि प्राणी धरते हैं, जिनका की पूरी तरह से आश्रे कहां पर होता है? जंगलों में होता है, और अगर हम जंगल काट देते हैं, तो जंगलों में पेड़ पौदे जो होते हैं, उनके कटने से क्या होगा? मत्टी जो ह बाढ़ का डर रहेगा, बिल्कुल सही तुमने कहा, क्योंकि बाढ़ हाने का से रहेगा, क्योंकि नदियों के किनारे से जो पानी आता है, वो क्या बहे के जो है, हमारे गाओं में घुझ जाएगा, और दूसरी बात क्या होगी, बाढ़ हा जाएगी, ठीक है ना? और अलग बाढ़ बनना, भाब बनना जो होता है, तो वो क्या होगा, पानी का, तो वो क्रिया क्या होगी, वो धीमी पढ़ जाएगी, तो जब धीमी पढ़ जाएगी, तो क्या होगा, बरसात नहीं होगी, बरसात नहीं होगी, तो क्या होगा, उसका असर किस पर पढ़ेगा, खेती थीख है तो जब खेती पे असर पड़ेगा तो क्या होगा आन्य नहीं होगा आने नहीं होगा तो फिर हमारा मानोजीवन असर होगा उसके उपर तो हमें ये बात जो है बहुत अच्छे से समझ लेनी चाहिए कि प्राकितिक संपदा का हमारे जीवन में क्या मात्व है और ये सब हमारे जीवन की अनमोल धरोहर हैं चितनी भी प्राकितिक संपदाए हैं। उनको हमको बचाके रखना चाहिए। ठीक कह सुनक्षा करना चाहिए। क्योंकि देखो होता है कि जो चीज हमारा क्या लगती है। हमें भी तो cracking लगती है ना। ठीक है, वन प्राणियों का जो है घर नहीं हो जाड़ेंगे, तो उससे क्या होगा, हमारा मानो जीवन खुशाहाल होगा, चारों तरब सुख होगा, सब कोई खुश होगा, प्रकति जो है इद्दम हरी भरी हो जाएगी, तो हमारे साथ बोलो, आप प्रकति सम्पदा बचाए मानो जीवन सबल बनाएगे